तो ncf 2005 हमारा चल रहा है, बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस टॉपिक में से एक प्रश्न 100% आएगा। अब आपको तय करना है कि कैसे आप उस प्रश्न को ले पाते हैं। मेरे अकॉर्डिंग आ जाएगा, इंपॉर्टेंट चीज़ों को भी आपने फोकस कर लिया। तीसरा जो अध्याय है वो पाठ्यक्रम की बात करता है, वो टीचिंग मेथड में भी आपके काम आएगा। अमूमन टीचिंग मेथड का ही पार्ट है, लेकिन मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ ताकि टीचिंग मेथड में भी आपको फ़ायदा हो जाए। मेरा उद्देश्य यही है कि जिन बच्चों ने, जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनको एक व्यापक फ़ायदा मिले, ठीक है। तो तीसरा अध्याय जो है वो पाठ्यक्रम की बात करता है कि पाठ्यक्रम गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान कैसा होना चाहिए, शांति शिक्षा की बात करता है, काम व्यवसायिक शिक्षा की बात करता है, कला शिक्षा की बात करता है और भाषा शिक्षा की बात करता है। इनके ऊपर तीसरा अध्याय मूल रूप से है। देखिए तीसरे अध्याय में पाठ्यचर्या, सबसे पहला बिंदु इसी पे आता है, पाठ्यचर्या कैसी होनी चाहिए। तो पाठ्यचर्या की बात करता है, पाठ्यचर्या ऐसी हो जो ऐसे अनुभव उपलब्ध करवाए जिनसे विवेक की क्षमता बढ़े, यानी पाठ्यचर्या की बात करता है तीसरा अध्याय। तो पाठ्यचर्या ऐसी हो जिसमें बच्चा रटे नहीं, बच्चा उसमें विवेक शक्ति का विकास हो, ऐसी पाठ्यचर्या होनी चाहिए। विभिन्न विषयों के माध्यम से दुनिया को समझने का मौका मिले, यानी उसके माध्यम से केवल वो किताबी ज्ञान नहीं प्राप्त करे, दुनिया को जानन भी पाए वो। सौंदर्य बोध का विकास हो, कलात्मक, मतलब सौंदर्य बोध मतलब यहाँ कलात्मकता का विकास हो, दूसरों के प्रति संवेदनशीलता भी हो, ऐसा नहीं है कि वो भावना विहीन बन जाए, वो दूसरों के दुख दर्द को भी समझ पाए, ये भी पाठ्यक्रम का हिस्सा हो, सेंसिटिव बने वो। ज्ञान को संगठित रूप में प्रस्तुत करने की उसमें योग्यता का विकास हो, अलग-अलग विषयों से प्राप्त ज्ञान का वो सामान्यीकरण कर सके, ऐसा पाठ्यक्रम होना चाहिए। और आत्मनिर्भरता, यानी गांधी जी का जो बुनियादी शिक्षा का उद्देश्य था उसको शामिल किया है कि शिक्षा ऐसी नहीं हो कि वो शिक्षा प्राप्त करने के बाद बेरोजगार रहे, वो खुद का भी अपना एक काम कर पाए, यदि उसको सरकारी जॉब नहीं मिल रहा है तो आत्मनिर्भरता वह काम की शिक्षा हो। पाठ्यचर्या कैसी होनी चाहिए? विवेक बढ़ाए, तार्किक शक्ति को बढ़ाए, विभिन्न विषयों के माध्यम से सब विषयों के कोरिलेशन को वो समझ पाए, उनके मध्य अंतःक्रिया कर पाए। जो पाठ्य पुस्तकें हैं उनकी दीवारें एकदम से इतनी छोटी कर दो, ये कहता है पाठ्य पुस्तकों की दीवारें इतनी छोटी कर दो कि ये नहीं हो कि गणित वाला विज्ञान नहीं पढ़ सकता, विज्ञान वाला हिस्ट्री नहीं जान सकता, हिस्ट्री वाला नागरिक शास्त्र नहीं पढ़ सकता, सब विषयों की दीवारों को छोटा कर दो कि आपस में कोरिलेटेड हो जाए और बच्चा सबको जान पाए। ये यहाँ के पाठ्यचर्या का उद्देश्य है। तो संवेदनशीलता बढ़े, ज्ञान को संगठित रूप में प्रस्तुत करे और आत्मनिर्भरता व काम की शिक्षा मिले। ncf 2005 बालक की बुनियादी क्षमता। अब आपसे प्रश्न पूछ ले कि ncf 2005 में बुनियादी क्षमता कौन सी बताई गई है, पूछा नहीं गया है कि नॉर्मली मैं चर्चा कर रहा हूं कि पूछ ले तो क्या दिमाग में आना चाहिए। तो बुनियादी क्षमता का मतलब क्या होता है? बुनियादी क्षमता में भाषा मां को माना गया है, संबंध बनाना व उनको कायम रखने को माना गया है। यानी बुनियादी क्षमता ncf 2005 में क्या बताई गई है कि भाषा बच्चे की बुनियादी योग्यता है। संबंध रिलेशन स्थापित करना, बना तो लिया दोस्त, लेकिन उस दोस्ती को कायम कैसा रखा यह भी समझ उसमें डेवलप हो।
कार्य व क्रिया संबंधी क्षमता, यानी कार्य और क्रिया दोनों में संबंध स्थापित कर पाए, कार्य और परिणाम में संबंध स्थापित कर पाए, शारीरिक समन्वय कौशल का उसमें विकास हो, ये तीन बुनियादी क्षमताएं हैं। तो भाषा पहली होगी, दूसरी संबंध बनाना व कायम रखना होगी, और तीसरी कार्य और क्रिया में संबंध स्थापित करना जिसमें शारीरिक समन्वय आ गया और स्किल डेवलपमेंट आ गया। ये तीन बुनियादी क्षमताएं बच्चे की बताई गई हैं ncf 2005 के तीसरे अध्याय में। आगे देखिए आप, पाठ्यचर्या में व्यवहारिक ज्ञान, पाठ्यचर्या में किस विषयों की बात की गई है, तो पाठ्यचर्या में व्यवहारिक ज्ञान, व्यवहारिक ज्ञान मतलब उसके जीवन से जुड़ा हुआ होना चाहिए, आगे उसके काम आ सके। वो खाब घर का कोई काम है और अपने को छोटी सी चीज़ के लिए बुलाना कि साहब लाइट का बल्ब लगाना है, लाइट का ये वायर खराब हो गया तो बुला के लाओ, ऐसी नौबत ही क्यों आए? बच्चे को शिक्षा में हम ऐसी योग्यता, उसमें कौशल डेवलपमेंट करें कि वो छोटी छोटी चीज़ें अपने घर की समस्याओं का, अपने व्यवहारिक जीवन की समस्याओं का वो समाधान कर पाए। व्यवहारिक जीवन की योग्यता होती है साहब। तो व्यवहारिक ज्ञान जैसे कला का विकास हो, काष्ठ कला, ठीक है, शिल्प कला, मिट्टी के बर्तन बनाना, शिल्प कलाओं में जैसे दृश्य कला, ठीक है ना, मौखिक योग्यता, मौखिक परंपराओं को पाठ्यचर्या का हिस्सा बनाया जाए, जो लोक कलाएं हमारी, स्थानीय ज्ञान व रिवाजों को स्कूली ज्ञान से जोड़ा जाए, हमारी जो लोक कलाएं हैं, हमारी जो लोक गाथाएं, हमारी जो लोक नाट्य कला है, हमारी जो चित्रकला है, वो भी पाठ्यचर्या का हिस्सा बननी चाहिए। शिल्प कलाएँ जितनी भी हैं, चाहे मिट्टी मिट्टी के बर्तन बनाने की हो, चाहे वो काष्ठ कला की हो, ठीक है, चाहे मकान बनाने की हो, ये सब चीज़ें भी पाठ्यचर्या का हिस्सा होना चाहिए, ताकि व्यक्ति जीवन में जब बेरोजगारी महसूस करे तो इन चीज़ों के माध्यम से अपना जीवन यापन कर सके और उसमें तनाव नहीं हो। तो पाठ्यचर्या में व्यवहारिक ज्ञान शामिल होना चाहिए। स्थानीय परिवेश का भी समावेश हो, जिसमें भौतिक परिवेश, प्राकृतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक को शामिल किया जाए, बच्चों को इनसे प्रेरित भी किया जाए कि भौतिक परिस्थिति क्या है, आप जहां रह रहे हैं वो परिवेश क्या बोलता है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, उस परिवेश में और उस परिवेश में क्या अंतर क्या है, पठारी और मैदानी प्रदेश के बच्चों में क्या अंतर है, ठीक है, समाज क्या है, समाज की संरचना क्या है, समाज के कर्तव्य क्या है, समाज की व्यवस्थाएं क्या होती हैं, समाज के नियम क्या हैं, परंपराएं क्या हैं, हमारी संस्कृति, हमारे रीति रिवाज, हमारी वेशभूषा, हमारी परंपराएं क्या हैं, इन सब का बच्चे को पाठ्यचर्या के माध्यम से ज्ञान मिले, यह भी पाठ्यचर्या का हिस्सा होनी चाहिए। आगे देखिए, थोड़ा सा फास्टली इसलिए ले रहा हूं क्योंकि बहुत बड़ा टॉपिक है, ऐसे होगा नहीं, फिर इसमें ये चीज़ें इतनी महत्वपूर्ण भी नहीं है, फिर भी आपको एक आइडिया लग जाएगा ये चीज़ें मुझे पढ़नी और ये नहीं पढ़नी है। पूर्व प्राथमिक स्तर से प्राथमिक स्तर पर पाठ्यचर्या की सभी गतिविधि में भाषा व गणित का महत्वपूर्ण स्थान हो, याद रखना, ठीक है। यानी पाठ्यचर्या में दो चीजें अवश्य हों और वो हर स्तर पर, यानी आठवीं तक आपके होनी चाहिए, ठीक है, पांचवीं तक, पूर्व प्राथमिक स्तर से प्राथमिक, यानी पहली से लेकर पांचवीं तक दो चीजें जरूर होनी चाहिए। कौन सी? एक तो भाषा का बच्चे को ज्ञान दिया जाए और एक गणित का, और निश्चित रूप से हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा है दोनों ही, गणित और भाषा, तो ये दोनों मूल रूप से होने चाहिए। पूछ सकता है प्रश्न। कल्पनाशीलता व प्रश्न करने की प्रवृत्ति पे बल दे, बच्चा क्रिएटिव कार्य करे, गतिविधि आधारित कार्य करे, प्रश्न पूछने की प्रवृत्ति और जिज्ञासा प्रवृत्ति का उसमें विकास हो, ऐसे भी पाठ्यचर्या का उद्देश्य होना चाहिए। सामाजिक यथार्थ, सामाजिक यथार्थ का मतलब क्या है? समाज में बुराइयां भी होती हैं, अच्छाइयां भी होती हैं। मृत्युभोज एक बुराई है, पर्दा प्रथा एक बुराई है, दहेज प्रथा एक बुराई है, तो उसको पता चले कि बेटा ये बुराई क्यों है और अच्छाई हमारे समाज की कौन सी है, बड़ों का सम्मान करना, आदर करना, ठीक है, ये सब जो बुनियादी हैं, वो चीज़ें भी समझिए बच्चा। परिवेश के प्रति आलोचनात्मक दृष्टिकोण का विकास हो उसमें, ठीक है ना, गलत चीज़ों को स्वीकार नहीं करे, अच्छी चीज़ों को बढ़ाए, ये चीज़ें हम उसमें डेवलप करें इस पाठ्यचर्या के माध्यम से कि हमारी जो बुनियादी चीज़ें थी, अच्छी चीज़ें थी, उनको आगे बढ़ाता जाए और जो गलत चीज़ें हैं, चाहे वो मृत्यु भोज प्रथा हो, चाहे वो पर्दा प्रथा हो, चाहे दहेज हो, चाहे बाल विवाह हो, इनके खिलाफ वो बोले भी कि ये गलत है चीज़, ठीक है। नेक्स्ट, ये तीसरा अध्याय, तो तीसरे अध्याय में स्पेशली तीस, नहीं, तीसरे अध्याय में और भी है, चौथा अध्याय नहीं है, तीसरा ही है याद रखना, ये तीसरा ही अध्याय चल रहा है, चौथा अध्याय नहीं याद रखना, चौथे और पांचवें के मैं अलग से बताऊंगा। तीसरे अध्याय में अपने पाठ्यक्रम में कौन से सुझाव दिए गए हैं वो देखिए आप। पाठ्यक्रम में ये आपके टीचिंग मेथड में काम आएगा, ठीक है ना, ये आपके कहाँ काम आएगा, टीचिंग मेथड में, ठीक है। इस भी ncf 2005 पे साइकोलॉजी में ऐसा कोई प्रश्न नहीं पूछा गया, तो मैं टीचिंग मेथड के अकॉर्डिंग थोड़ा सा बता रहा हूँ कि विषय आधारित कुछ सुझाव दिए गए हैं इसमें, ठीक है। तीसरे अध्याय में, अध्याय कौन सा चल रहा है, ये तीसरा ही अध्याय चल रहा है, याद रखना, तीसरा ही अध्याय चल रहा है। इसमें कौन सुझाव दिए गए हैं, पहला गणित, ठीक है, गणित इस विषय का पाठ्यक्रम ऐसा हो जो चिंतन तर्क अमूर्त संकल्पना, चिंतन तर्क अमूर्त संकल्पना, ठीक है, इस विषय का पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए जिसमें बच्चे में चिंतन की योग्यता हो, सोचे हर चीज का, पक्ष क्या है विपक्ष क्या है, ये हो तो ऐसे कैसे हो, तार्किक योग्यता का उसमें विकास हो, ठीक है। तो गणित विषय का पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, चिंतन पर आधारित, तार्किक योग्यता पर आधारित, अमूर्त संकल्पना, प्रमेय वगैरह ये जो हल करते हैं, समस्या को सूत्रबद्ध करने व समाधान में मदद करने की योग्यता का विकास, अर्थपूर्ण व प्रासंगिक गणित पे बल, गणित में सफलता प्रत्येक बालक का अधिकार हो, गणित का अन्य विषयों से सहसंबंध बताया जाना चाहिए। यानी गणित के पाठ्यक्रम में या गणित के उद्देश्य क्या होना चाहिए आपके मेथड में आ सकता है, लेवल फर्स्ट और लेवल सेकंड वाले बच्चे जो साइंस मैथ्स वाले हैं, याद रखना कि पाठ्यक्रम कैसा होना, चिंतन आधारित होना चाहिए, तार्किक योग्यता आधारित होना चाहिए, अमूर्त संकल्पना आधारित होना चाहिए, समस्या को सूत्रबद्ध करके उसका समाधान करने की योग्यता बच्चे में डेवलपमेंट हो, अर्थपूर्ण हो, प्रासंगिक गणित पे बल दिया जाए, ठीक है, वर्तमान में क्या उपयोगी गणित का कौन सा स्वरूप उपयोगी है वो जरूरी है बच्चे को जानना। गणित की सफलता प्रत्येक बच्चे का अधिकार होना चाहिए, नहीं गणित बहुत जरूरी है कि बच्चे को आए, वो अधिकार माना जाना चाहिए उसका। और गणित का अन्य विषयों के साथ कोरिलेशन भी होना चाहिए कि साहब वो मानविकी विषयों में कहाँ उपयोगी हो सकता है, वो विज्ञान से कैसे संबंध हो सकता है, ये भी बच्चे को बताया जाना चाहिए। आगे देखिए, प्राथमिक स्तर पे गणित का क्या, गणित में क्या क्या चीजें शामिल की जानी चाहिए, सब मेथड वाले बच्चों के लिए बहुत उपयोगी है, याद रखना। गणित ये खेल शामिल हो, क्या शामिल हो, गणित ये खेल, ठीक है ना, बहुत आजकल खिलौने भी आते हैं इससे, ठीक है, पहेलियां शामिल की जाएं, संख्या व आंकड़ों की समझ वाले खेल हों, और गणनात्मक कौशल जो काउंटिंग वगैरह करना, पहाड़े बोलना है, ये सब चीज़ें उसमें मल्टीप्लिकेशन है, ठीक है, डिवाइडेशन करना है, वो सब चीज़ें उसमें प्राथमिक स्तर पर होनी चाहिए। गणितीय खेल हो, पहेलियाँ शामिल हो, संख्या संबंधी ज्ञान, आंकड़ों संबंधी डाटा संबंधी एनालिसिस और कैलकुलेशन संबंधी चीज़ों की ज्ञान प्राथमिक स्तर पर होना चाहिए। उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित में आंकड़ों का उपयोग कैसे किया जाए ये बता बता जाना चाहिए, उनकी प्रस्तुति कैसे की जाए, उनकी व्याख्या वो बच्चा कैसे करे, बीजगणित व अमूर्त धारणाओं का विकास कहाँ सिखा जाना चाहिए। मान लो पूछ ले कि उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित के पाठ्यक्रम में क्या क्या शामिल होना चाहिए, तो ncf 2005 के अनुसार ये चीज़ें शामिल होनी चाहिए, तो ये आपको याद रखना है। और माध्यमिक स्तर पर रेखा गणित, सिद्धांतों का ज्ञान, समस्या समाधान सिद्ध करना, मतलब जो प्रमेय हल करने वगैरह जो आपके होती है ना, वो सब चीज़ों का ज्ञान कहाँ दिया जाना चाहिए माध्यमिक स्तर पर। तो ये तो आपको इतना उपयोगी नहीं है, बट ये दोनों आपके रेट के अकॉर्डिंग उपयोगी हैं, याद रखना गणित में। अब गणित के बाद अपन बात करेंगे विज्ञान शिक्षण में क्या होना चाहिए। तो विज्ञान का उद्देश्य क्या होना चाहिए ncf 2005 के अनुसार देखिए, विज्ञान शिक्षण का उद्देश्य स्वरूप ऐसा हो जिसमें बालक को प्रतिदिन के अनुभवों की जांच करने, कि मैं प्रतिदिन क्या सीख रहा हूं उसकी जांच मैं खुद करूं, वह विश्लेषण में सक्षम बनाने की योग्यता का विकास होना चाहिए। पर्यावरण पे बल दिया जाना चाहिए, अन्वेषण खोज करने की प्रवृत्ति बढ़े, इसकी सहायता से गरीबी, अज्ञान व अंधविश्वास को दूर किया जा सकता है। यानी कि विज्ञान शिक्षण का उद्देश्य क्या होना चाहिए, प्रतिदिन के जो अनुभव है उसकी जांच करने की योग्यता बच्चे में डेवलप हो, ठीक है, विश्लेषण करे बच्चा, समस्याओं को टुकड़ों में बांटे, उनको जोड़े भी, ठीक है, पर्यावरण मुख्य बिंदु होना चाहिए विज्ञान के शिक्षण का, अन्वेषण की प्रवृत्ति बच्चे में जागृत हो, खोज करने की प्रवृत्ति बच्चे में जागृत हो, और इनकी सहायता से बच्चा, विज्ञान की सहायता से बच्चा समाज में जो व्याप्त गरीबी है, पिछड़ापन है, अज्ञान है, अंधविश्वास है, उन चीज़ों को वो इस विज्ञान के शिक्षण से कैसे दूर कर पाए, ऐसी उसकी समझ डेवलप की जानी चाहिए। अब अलग-अलग स्तर पे क्या-क्या होना चाहिए विज्ञान शिक्षण में देख सकते हैं। प्राथमिक स्तर पे क्या पढ़ाएंगे विज्ञान शिक्षण में, प्राथमिक स्तर पे विज्ञान शिक्षण में आप पढ़ाओगे परिवेश, हमारा समाज क्या है, आसपास का जो वातावरण है उसके बारे में जानकारी, पर्यावरण की बेसिक जानकारियां दी जानी चाहिए प्राथमिक स्तर पे 1 से 5 तक। उच्च प्राथमिक स्तर पे विज्ञान के सिद्धांत जो हैं, ठीक है ना, जितने भी सिद्धांत दिए गए हैं, चाहे वो आर्किमिडीज का दिया गया है, चाहे न्यूटन के दिए गए हैं, मॉडल कैसे बनाया जाए, ठीक है, प्रदर्शन द्वारा ज्ञान कैसे प्राप्त किया जाए, प्रजनन की जो प्रक्रियाएं हैं, यौन स्वास्थ्य वगैरह जो हमारे शारीरिक स्वास्थ्य संबंधी यौन स्वास्थ्य वगैरह जो भी आपके हैं, क्रियाएं होती हैं हमारे शरीर की, उनके बारे में बच्चे को परिचय दिया जाना चाहिए। उच्च प्राथमिक स्तर पे विज्ञान का पाठ्यक्रम क्या हो, प्राथमिक स्तर पर विज्ञान का पाठ्यक्रम, ये दोनों तो आपको याद रखने हैं। माध्यमिक स्तर वाला आपको याद नहीं रखना है। उन्नत तकनीकी, पर्यावरण मुद्दे, विश्लेषण, स्थानीय महत्व की परियोजना संबंधी ये माध्यमिक स्तर यानी सेकंड ग्रेड के लिए उपयोगी है। ये विज्ञान का हो गया। और तीसरा है सामाजिक विज्ञान का पाठ्यक्रम। तो सामाजिक विज्ञान का जो पाठ्यक्रम होगा उसमें क्या-क्या शामिल होगा याद रखना। बाकी तो मैंने किताब में एक, एक से बारह तक का पूरा डाल भी रखा कि एक से दो में कौन सी चीज़ें पढ़ाई जानी चाहिए, दो से चार में, वो भी आप यदि मेथड के अकॉर्डिंग बड़ा उपयोगी है, वो आपके काम आ सकता है, देखना वो पेज भी, यानी अवनी मनोविज्ञान को तो आपको देखना ही देखना है। सामाजिक विज्ञान पाठ्यक्रम सामाजिक मूल्यों का विकास। ये एसएसटी वाले बच्चे केवल इसको देखेंगे, गणित विज्ञान को छोड़ देना, उनको नहीं पढ़ना है गणित विज्ञान वाला। सामाजिक वंचित वर्गों के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण का विकास, ये सेकंड ग्रेड में आया हुआ है। सामाजिक वंचित वर्गों के प्रति जो दुर्बल हैं, अशक्त हैं, आदिवासी हैं, चाहे वो महिलाएं हैं, उनके प्रति पॉजिटिव दृष्टिकोण का विकास हो। जल पानी के मुद्दों पे समाकलन पर बल, लिंग समानता की बात करें, अनुसूचित जाति, जनजाति व अल्पसंख्यक के प्रति संवेदनशीलता का दृष्टिकोण, सजगता का विकास, अतीत के गौरव और नागरिक अस्मिता पे सर्जनात्मकता का विकास हो। हमारी जो ऐतिहासिक धरोहर रही है, ऐतिहासिक जो हमारी विरासत रही है, हमारी जो ऐतिहासिक परंपराएं रही हैं, उनके ऊपर गौरव कैसे विकास हो। नागरिक अस्मिता, लोकतांत्रिक जो हमारी चीज़ें हैं, सर्जनात्मकता, सौंदर्य परक व वह विवेचनात्मकता को बढ़ावा देवे, नागरिक शास्त्र को राजनीति शास्त्र में बदला जाए, ये प्रश्न भी आया हुआ है। तो आलोचनात्मक दृष्टिकोण, सामाजिक मूल्यों के प्रति आलोचना दृष्टिकोण, सामाजिक वर्गों के प्रति एक संवेदनशीलता का दृष्टिकोण का विकास, ये एसएसटी का प्रमुख उद्देश्य होना चाहिए। नागरिक शास्त्र को राजनीति शास्त्र में बदला जाए, ये प्रश्न आया हुआ है एसएसटी में। नागरिक ncf 2005 नागरिक शास्त्र के स्थान पर किसकी वकालत करता है, ये प्रश्न आया हुआ है, तो राजनीति शास्त्र की वकालत करता है। प्राथमिक स्तर पे एसएसटी में क्या होना चाहिए, तो एक से दो में प्राकृतिक व सामाजिक वातावरण की शिक्षा दी जानी चाहिए, ठीक है। प्रकृति और सामाजिक वातावरण दोनों को जोड़ के बच्चों को बताओ आप, तो एक से दो में। तीन से पांच में पर्यावरण अध्ययन, तीन से पांच में किसके देंगे अपन, पर्यावरण अध्ययन, संरक्षण, दैनिक अनुरूप व स्थानीय परिवेश की जानकारी देंगे, ठीक है। किसमें, कक्षा तीन से पांच के स्तर पे। तो आप देख सकते हैं, अभी तक आया नहीं ऐसा प्रश्न, लेकिन मेथड में आ सकता है आपके। तीन से पांच के बाद छह से आठ में आप बच्चे को सामाजिक ज्ञान में क्या पढ़ाओगे, तो इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, ठीक है ना। इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान व अर्थशास्त्र, सामाजिक विज्ञान में किन विषयों को पढ़ाया जाना चाहिए उच्च प्राथमिक स्तर पे, तो ये प्रश्न पूछ सकता है। इतिहास का ज्ञान, भूगोल का ज्ञान, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र को उच्च प्राथमिक स्तर पर पढ़ाना, चार विषयों की किन की वकालत करता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। माध्यमिक स्तर में समाजशास्त्र का विज्ञान, यानी माध्यमिक सेकेंडरी लेवल पे समाजशास्त्र, तो सेकंड ग्रेड में प्रश्न आओ तो ये पूछ ले कि कौन से पांच विषय शामिल किए गए ncf 2005 के अनुसार, और आपके पूछ लेगा इतिहास, भूगोल, राजनीति, तो आपको याद रखना है उच्च प्राथमिक स्तर पर समाजशास्त्र नहीं है, इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र का अध्ययन बच्चे को करवाया जाना चाहिए। अन्य विषयों में पाठ्यचर्या में जो बात की गई है तो मुख्य विषय तीन की हमने चर्चा की है। अन्य विषयों में किसकी चर्चा की गई है तो देख सकते हैं आप, काम शिक्षा है। काम को मैंने पहले भी कहा कि काम बहुत बल दिया गया है, काम शिक्षा वही व्यवहारिक जीवन से जोड़ा जाए जिसमें उसको बुनियादी क्षमताओं का उसमें विकास हो, व्यावसायिक शिक्षा उसको दी जानी चाहिए। कला, नृत्य, गायन, ये जो हमारी परंपरागत चीज़ें हैं उन सब का, पारंपरिक दस्तकारी, शारीरिक शिक्षा व शांति शिक्षा, आप शांति शिक्षा के बारे में बात बात शांति शिक्षा मतलब यहाँ लिया गया है कि उसमें सामाजिक न्याय की अवधारणा विकसित हो, वो हिंसा का विरोध करना सीखे, हिंसा गलत है समाज के लिए, ठीक है, हिंसा को चुनौती के रूप में ले। और यहाँ शांति शिक्षा का एक मतलब ये भी लिया गया है कि महिलाओं के प्रति उदार दृष्टिकोण का विकास, जो पिछड़े दुर्बल आदिवासी वर्ग हैं उनके प्रति उदार दृष्टिकोण का विकास, ये भी शांति शिक्षा का मतलब होता है। तो याद रखना इंपॉर्टेंट है। शांति शिक्षा का मतलब है मूल्यों में विश्वास, नैतिकता का विकास, हिंसा का विरोध, महिलाओं आदिवासियों के प्रति उदार दृष्टिकोण का विकास, ये शांति शिक्षा है, इंपॉर्टेंट है। कला में गायन, नृत्य कला, दस्तकला व नाटक की शिक्षा दी जानी चाहिए। शारीरिक शिक्षा में खेल कूद हुए, मध्यान्ह भोजन, mid day meal, mid day meal जानते हैं ना, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को मिड डे मील की शुरुआत हुई थी, ठीक है, आप याद रखना। तो मिड डे मील का भी ये समर्थन करता है, शारीरिक शिक्षा की बात करता है, कला शिक्षा की बात करता है, काम शिक्षा की बात करता है, शांति शिक्षा की बात करता है। ये पाठ्यचर्या के महत्वपूर्ण शांति शिक्षा में पहले भी चर्चा कर लिया मैंने, दोबारा देख लें शांति शिक्षा पे। शांति शिक्षा में हिंसा को दूर करते हुए सामाजिक संस्कार पर बल, ठीक है। तो यहाँ से एक प्रश्न पूछा गया था महिलाओं के प्रति, तो ये शांति शिक्षा में आएगा, देखना। सहन शक्ति का विकास, न्यायप्रियता व सामाजिक उत्तरदायित्व का विकास, ये सब चीजें किसमें आ जाएगा, ये शांति शिक्षा में आ जाएगा। किसमें आ जाएगा, ये शांति शिक्षा में आ जाएगा, ठीक है ना, याद रखना है। सामाजिक संस्कारों का, सामाजिक उत्तरदायित्व का विकास। समय सारणी में लचीलेपन पे बल दिया जाता है कि समय सारणी में लचीलापन होना चाहिए, पाठ्य पढ़ाते समय कितना अंतराल हो, मनोवैज्ञानिक तरीके से दिया जाना चाहिए। ये परीक्षा में आंतरिक मूल्यांकन ये पांचवें अध्याय में भी दी गई चर्चा यहाँ भी की गई, पांचवें अध्याय का मूल पाठ है कि परीक्षा प्रणाली में तो मैं वहाँ चेंज बात कर सकता हूँ। ये वैसे चौथे अध्याय का है, समय सारणी वाला चौथा अध्याय है, याद रखना, ठीक है। और जो परीक्षा में आंतरिक मूल्यांकन पे बलपूर्वक बल बोर्ड परीक्षा को हतोत्साहित, पूर्व बोर्ड परीक्षा को हतोत्साहित।